हलो फ्रेंज विल्कम बैक टू माई चैनल फ्रेंज आज हम मेथी और आलू की सबजी बनाने जा रहे हैं तो मेथी आलू की सबजी बनाने के लिए यहां पर हमने मेथी ले लिया हैं आप देख सकते हैं तो मेथी को अच्छे से साब कर लेते हैं यह आपको थंडियों के मोसम में आसानी से मिल जाती है मेथी सबजी मारकेट में तो मेथी को साब करने में थोड़ा टाइम जरूर लगता है लेकिन हल्दी भी राती है आज हरे पत्तेदार सबज underside यह मेति जो होती है आज कल कि मेति जएदा कड़ वी नहीं र caveat क्हाने में भी टेश्टी रहती है मेथि तो आप देख parks Ukraine के अर्थी को आलूँ साथ वनाने में ज़्यादा कड़ नहीं हो तो इसको साप कर लेते हैं में थी को थोड़ा टाइम जरूर लगता है तो साप कर लेंगे फिन इसको प्रेंड इसी तरह हम मेथी को साप कर लेंगे देखे प्रेंड मेथी को आप देखे इसको 3-4 पानी में दो कर और फिर इसको गरम पानी में 10 मिनट के लिए रख दीजे और फिर इसको निकाल के एक बरतर में इसका पानी सुखा लिजे फिर काटिए मेथी को अच्छे से दूलिया है आप देख सकते हैं पर हल्दी ले लिया गरम असाला ले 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 लिया हाँ और तेर ले ले लिये हैं Germ और जेरा डाल लेंगे ते रउनおお देखे फ्रेंड कि पिल गरम हो रहा है देखेते नार्म गरम हो जाएगा तो जीरह डाल देते हैं फ्रेंड देखे जीरह डाल देते हैं लेसुन डाल लेते हैं अब मिर्चा डाल लेते हैं मिर्चा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं आपको तीखा खाना है नहीं खाना है इसको अच्छे से भून लेते हैं देखे भें इसको चलाते रहेंगे अब देख सकते हैं अब देखे फ्रेंड भून जाएगा तो इसमें मसाला डाल देंगे इसमें धन्य पाउडर डाल दिये हैं हल्दी पाउडर डाल देते हैं गरम मसाला डाल दिये इसको अच्छे से मिला लेते हैं अब देख सकते हैं अब देख सकते हैं अब देखे फ्रेंड भून गया है अब इसमें आलू डाल देते हैं आलो को अच्छे से डाल के बुन लेते हैं अब देखे फ्रेंग अब देखे फ्रेंड इसको अच्छे से बुन लेंगे आलो को अब देख सकते हैं फ्रेंड इसको ढग देते हैं थोड़ी देर के लिए बीच बीच में चलाते रहेंगे देखे फ्रेंड अब देख सकते हैं फ्रेंड इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में करेंड़ी कउ क्या देखे ब्रेंग डिश सकते हैं प्रेंडर को मारी डकर देखे में व्रेखा हैं प्रेंडर करेंडर कैया इसको उिल देखे सकते हैं अच्छे से इसको भून लेंगे आलो को अच्छे से भून गया है अब इसमें हम मेथी डाल देते हैं मेथी वह से भी पानी निकलता है मेथी से आप देख सकते हैं इसको अच्छे से मिला लेते हैं मेथी को देखे पहें इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में नमक डाल देते हैं अब देख सकते हैं यह पानी देखे मेथी से निकला है इसी में आलो पक जाएगा पानी डालने की जरूरत नहीं होती है अगर आपको ऐसा लगता है तो मेथी लग रही हो पानी निकला हो तो आप थोड़ा पानी डाल दीजे जिसे आलो अच्छे से पक जाए प्रेंड इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में सबजी को सबजी दीमी आच में ही पकाना चाहिए जिसे सबजी का टेस्ट जादा राता है अब दीट एंड़ा है अब दीट एंड़ा दीच अन्यों दीपान सब्जी पक चुकी है अब इसको एक बर्तर में निकाल लेते हैं अब देख सकते हैं मेती आलू की सब्जी बन के तयार हो चुकी है तो फ्रेंड हमारा वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताईएगा और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट चरूर करिएगा फ्रेंड अगर आपको कुछ वीडियो नहीं रेस्पीच चाहिए होगी तो बताईएगा ज यहां भी फिर मिलेगे थाइंक्स वाऍर बाचिक भाए बाए लिगाे अ mad